नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ICICI bank limited के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ICICI bank limited का quarter 2 का रिजल्ट आज डिक्लेयर हुआ है और इसमें जो है एक भयंकर बम विस्फोट आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक का जो एक quarter 2 के जो नतीजे आए हैं बेहद ही चौंकाने वाले नतीजे आए हैं और इसका फ़ायदा आपको भरपूर उठाना चाहिए। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस quarter 2 result के कारण जो है आप इसमें एक अच्छा मोटा रकम कैसा बना सकते हैं और शॉर्ट टर्म में जो है 10 से 15% का प्रॉफिट जो है आराम से बुक कर सकते हैं। और यदि आप लोगों ने ICICI bank limited में अपने पोजीशन को होल्ड करके रखा है तो आपके लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है, क्योंकि जो आज ICICI bank limited का quarter 2 का रिजल्ट निकला है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होगा और आपके लिए एक गुड न्यूज़ साबित होगा। तो आज पूरा एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में कि पिछले क्वार्टर रिजल्ट से कंपेयर करेंगे इस क्वार्टर रिजल्ट को। तब तक वीडियो को देखते रहिए और वीडियो को प्लीज़ स्किप करके मत जाइएगा, वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको समझ में आएगा। ICICI bank quarter 2 का जो आज रिजल्ट डिक्लेयर हुआ दोस्तों, इसमें ICICI bank limited को 4,251 करोड़ का जो है प्रॉफिट हुआ है। जी हाँ दोस्तों, 4,251 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है और इसका एनआईआई यानी कि नेट इंटरेस्ट इनकम भी 16% से बढ़कर 9,366 करोड़ हो गया है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। आज जो इसका quarter 2 का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है इसमें इसको net profit 4,251 crore का हुआ है इस सितंबर क्वार्टर में। वैसे सितंबर क्वार्टर में सारी कंपनियों का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, लेकिन सारी बैंकों की तुलना की जाए तो आईसीआईसीआई बैंक के जो रिजल्ट नतीजे आए हैं बेहद ही चौंकाने वाले आए हैं, क्योंकि पिछले साल ICICI bank limited को इसी क्वार्टर रिजल्ट में 655 करोड़ का फायदा हुआ था। जी हाँ दोस्तों, 655 करोड़ का फायदा हुआ था और वो फायदा अब बढ़ के कितना हो गया है, 4,200 कुछ करोड़ रुपए, यानी कि 500% की बढ़ोतरी यहाँ पर देखने को मिल रही है पिछले क्वार्टर रिजल्ट से। अब बात करते हैं नेट इंटरेस्ट इनकम की। नेट इंटरेस्ट इनकम क्या होता है दोस्तों, जो ब्याज से पैसा आता है उसी को बोलते हैं नेट इंटरेस्ट इनकम। और इसका नेट इंटरेस्ट इनकम भी 16% बढ़ा है। पिछले साल 8,077 करोड़ था, जो बढ़कर इस साल 9,336 करोड़ हो गया है। यानी कि ICICI bank limited का आ, नेट इंटरेस्ट इनकम भी बढ़ा है। और सबसे बड़ी बात, इसके एनपीए में आपको फॉलिंग दिख रही है 1% की। जी हाँ दोस्तों, एनपीए का मतलब होता है नेट Non performing assets. Non performing asset जिस बैंक का भी कम होता है और एनपीए में जब गिरावट आती है तो बैंक के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पर येस बैंक लिमिटेड के जो एनपीए हैं उनमें एक परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिले, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। उसके अलावा हम बात करेंगे कि बैंक जो है क्वार्टर टू क्वार्टर जो है अपने आप को इम्प्रूव कर रहा है। इसके जो एसेट्स हैं वो भी काफ़ी बढ़िया तरीके से जो है इम्प्रूव हो रहे हैं। यानी कि जो कुल मिला कर देखा जाए कि जो इसका ग्रास एनपीए है वो भी कम हुआ है। पहले फाइव पॉइंट फोर सिक्स था, लेकिन अब जो है फाइव पॉइंट वन सेवन हो गया है, जो कि एक अच्छी बात है। तो इसमें दो पॉइंट सबसे बड़ी मेन बात है, पहला कि इसका नेट प्रॉफिट और दूसरा इसका एनपीए रिपोर्ट। एनपीए रिपोर्ट में फॉल देखने को मिली है वो भी एक परसेंट और प्रॉफिट जो है लगभग 500 गुना हुआ है, जो कि एक अच्छी बात है ICICI bank limited के लिए। और उससे अच्छी बड़ी बात वो है जिन्होंने इसमें अपने पैसे को इन्वेस्ट किया था वो काफ़ी डरे हुए महसूस कर रहे थे अपने आप को, लेकिन एक क्वार्टर रिजल्ट उनको काफ़ी ज़्यादा रिलीफ देने वाला है। आगे इस वीडियो में और भी हम इसके आ, कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए ICICI bank limited का जो एक क्वार्टर टू का रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, इसमें इसका डिपॉजिट 20 परसेंट बढ़ा है ईयर टू ईयर। डिपॉजिट बढ़कर आठ करोड़ आठ लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ छत्तीस करोड़ हुआ है। आठ लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ छत्तीस करोड़ इसका डिपॉजिट हुआ है, यानी कि 20 परसेंट जो है इसका डिपॉजिट बढ़ा है। यानी कि एक अच्छी बात है क्योंकि बैंक का एनपीए कम हो रहा है, बैंक में प्रॉफिट आ रहा है और बैंक का जो है क्या बोलते हैं डिपॉजिट की रेशियो बढ़ रही है। उसके अलावा क्रेडिट कार्ड से जो स्पेंड होते हैं, जो ICICI bank limited अपने क्लाइंट्स को, अपने ग्राहकों को जो क्रेडिट कार्ड पे ऑफर देता है और क्रेडिट कार्ड के जरिए आप शॉपिंग करते हैं इलेक्ट्रॉनिक सामानों की ई कॉमर्स वेबसाइटों पर जाके, तो उनसे भी पचासी परसेंट की रिकवरी जो है इस कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी तक की जा चुकी है, जो कि एक अच्छी बात है। यानी कि जो इसका रिजल्ट आया है एक आशा भरा, एक आशा लेकर आई है ICICI bank limited कि आपके पैसे को जो है एक अच्छा रिटर्न बनाने का यहाँ पर मौका है। हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे कि इसका फ़ायदा आपको किस तरह से उठाना चाहिए। देखिए, मैं किस्सों कहानियों पे विश्वास नहीं करता हूँ, मैं बार-बार आपसे बताता हूँ। मैं जो भी फैक्ट्स रखता हूँ, डाटा रखता हूँ और डाटा पे मैं काम करता हूँ, क्योंकि डाटा से ही आप एजम्पशन करते हैं कि मार्केट की स्थिति कहाँ होगी और मार्केट में किस तरह से सिचुएशन पैदा होगी। आप अनुमान पे यदि काम करेंगे तो आपको नुकसान पक्का होगा, लेकिन आप डाटा को एनालाइज करके पूरी तरह से स्टडी करेंगे और फिर जो एक निर्णय लेंगे वो आपका निर्णय बेहद अच्छा साबित होगा। तो ये जो क्वार्टर रिजल्ट आए हैं 500 परसेंट का इसमें जो प्रॉफिट बढ़ोतरी हुई है पिछले क्वार्टर टू के नतीजों के कारण, तो इसमें आपको पोजीशन बनाने का सबसे बढ़िया मौका है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं अभी आपके सामने हिस्टोरिकल डेटा प्रेजेंट करूंगा और इससे पहले हम जानते हैं कि फ्राइडे के दिन इसका ट्रेडिंग सेशन क्या रहा, क्योंकि कल क्या होने वाला है उससे पहले हम पिछले काल में बात करेंगे कि फ्राइडे में क्या हुआ था, क्योंकि जब भी किसी स्टॉक का आगे का भविष्य देखना होता है तो पहले उसके भूत में जाना पड़ेगा, उसके भूतपूर्व में पहले क्या घटित हुई है वो जानना बेहद ज़रूरी है। तो तीन सौ निन्यानवे रुपये चालीस पैसे से शुक्रवार को स्टॉक ओपन हुआ था, चार सौ दो रुपये सत्तर पैसे का इसने हाई बनाया और तीन सौ अस्सी रुपये पाँच पैसे इसका लो रहा और तीन सौ बानवे रुपये साठ पैसे पे इसने अपनी क्लोजिंग दी। बृहस्पतिवार को ये तीन सौ निन्यानवे रुपये नब्बे पैसे पे क्लोज हुआ था, यानी तकरीबन one point six zero percent की गिरावट आपको फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में आपको देखने को मिली ICICI bank limited के शेयर में। फ्राइडे के दिन में इसमें जो है दो करोड़ बहत्तर लाख छब्बीस हज़ार तीन सौ उनसठ की क्वांटिटी में ICICI bank limited के शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिसमें से नवासी लाख सत्रह हज़ार एक सौ पैंतालीस शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है, यानी तकरीबन बत्तीस दशमलव पचहत्तर परसेंट के करीब में जो है डिलीवरी उठाई गई है, जो कि एक अच्छी डिलीवरी उठाई गई है, क्योंकि इसका जो वॉल्यूम है वो भी दोस्तों तकरीबन तीन करोड़ के करीब में है, जो कि एक अच्छी बात है। और ये डिलीवरी इसलिए उठाई गई है क्योंकि लोगों को पता था कि इसका quarter 2 का जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा, उसके नतीजे जो भी आएंगे पॉजिटिव आएंगे और ये बढ़िया यहाँ पे टाइम है। अब मैं आपके सामने हिस्टोरिकल डेटा प्रेजेंट करता हूँ, आप एनएसई की वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। देखिए फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में तीन सौ अट्ठासी रुपये पाँच पैसा इसका लो बना है और ये पूरे दो हफ्ते का इसका लो है। 21 अक्टूबर को चार सौ अट्ठाईस रुपये पचास पैसे का इसने हाई बनाया था अपने टू वीक का, और टू वीक का लो प्राइस कल का है। तो इसमें एक बढ़िया पोजीशन बन रहा है इस स्टॉक को बाय करके होल्ड करने का, क्योंकि यदि आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं, यदि आप पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं, मैं इंट्राडे की बात नहीं कर रहा हूँ, यदि आप एक हफ्ते दो हफ्ते की ट्रेडिंग करते हैं और जो भी आपको प्रॉफिट मिलता है पाँच परसेंट, सात परसेंट, दस परसेंट, उसको बुक करके यदि आप बाहर जाते हैं तो ICICI bank limited आपके लिए एक बेस्ट स्टॉक साबित हो सकता है, क्योंकि इसके जो quarter 2 के नतीजे आए हैं वो बेहद ही चौंकाने वाले आए हैं और काफ़ी अच्छे नतीजे आए हैं। और इस quarter 2 result के बेसिस पे अभी इसका प्राइस जो चल रहा है दो हफ्ते से लगातार डाउन, दो हफ्ते का यदि कंपेयर करें ICICI bank limited का तो काफ़ी नीचे है। तो यहाँ से आपको चार से पाँच परसेंट का प्रॉफिट जो है आराम से बुक कर सकते हैं, क्योंकि quarter 2 का रिजल्ट जब भी किसी स्टॉक में आता है तो वो अगले दिन जो है अप ट्रेंड की ओर जाता है। चूँकि शुक्रवार के दिन थोड़ा सा निफ्टी भी माइनस में था। और सबसे बड़ी बात है कि अगले तीन नवंबर को दोस्तों बुधवार के दिन यूएस में इलेक्शन होने वाला है। अब यूएस में इलेक्शन जैसे ही खत्म होगा, जो भी रिजल्ट आएगा उसके बाद जितने भी स्टॉक्स हैं, वो जितने भी इंडियन मार्केट के स्टॉक्स हैं, चाहे एनएसई पे, चाहे बीएसई पे, चाहे वो निफ्टी फिफ्टी के हों या बैंक निफ्टी के हैं, वो सभी के सभी जो है एक बढ़िया उछाल देते हुए आपको नजर आएंगे। तो एक बढ़िया चांस मिल रहा है कि मंडे के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक को बाय करके होल्ड करने का और पाँच से दस परसेंट का मुनाफा आराम से आप बुक कर सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं एडवाइस देता हूं कि किसी भी स्टॉक में पैसे लगाने से पहले पहले आप जो है खुद एनालाइज करें और जो आपके फाइनेंशियल कंसल्टेंट हैं उनसे एक बार सलाह मशवरा ज़रूर कर लें।
किसी भी स्टॉक में पैसे लगाने से पहले आप जो है प्लीज़ एक बार खुद से एनालाइज कीजिए, क्योंकि जब तक आप खुद से एनालाइज नहीं करेंगे तब तक आपको मार्केट के इस उतार चढ़ाव का जो माहौल बनता है आपको समझ में नहीं आएगा। अंधेरे में तीर मत चलाइए, पहले पूरी रिसर्च कीजिए, उसके बाद जो है अपना एक फाइनल डिसीजन लीजिए, तब जाकर आपको एक बढ़िया मुनाफा, एक मोटा रकम बनता हुआ इस स्टॉक मार्केट के बाज़ार में आपको मिलेगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल Jk Edutech को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को शेयर कीजिए अपने फैमिली अपने दोस्तों के साथ। और पुनः एक बार आप सभी का वीडियो देखने के लिए और इतना सारा प्यार देने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।